The Nirmaan में आप लोगों का स्वागत है। आइए आज हम लोग मई माह के महत्वपूर्ण प्रमुख दिवसों की चर्चा करेंगे। मई 2023 के इन महत्वपूर्ण दिवसों की थीम क्या रही है, इनका महत्व क्या है और इनका इतिहास क्या रहा है, हम लोग क्यों इन दिवसों को मनाते हैं, इन सभी के बारे में हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो मई 2023 में हमारा जो पहला महत्वपूर्ण दिवस आता है वो है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, इंटरनेशनल लेबर डे, जो हर वर्ष एक मई को मनाया जाता है। इस वर्ष की जो थीम है वो सकारात्मक सुरक्षा और स्वास्थ्य संस्कृति का निर्माण के लिए मिलकर कार्य करें। Act together to build a positive safety and health culture. इसका महत्व क्या है? भारत में मजदूर दिवस एक मई को ही मनाया जाता है। सबसे पहले साल 1923 में वामपंथियों ने इसे चेन्नई में मनाया था। इस दिन को मनाने का मकसद लोगों को श्रमिकों, उनकी स्थिति और उनकी समस्याओं के प्रति जागरूक करना है। आइए इस दिवस के इतिहास पे एक नज़र डालते हैं। अमेरिका में साल 1877 में मजदूरों ने अपने काम के घंटे तय करने की अपनी मांग को लेकर एक आंदोलन शुरू किया। साल अठारह सौ नवासी में पेरिस में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय महासभा की दूसरी बैठक में फ्रेंच क्रांति को ध्यान में रखते हुए एक प्रस्ताव पास किया गया। इस प्रस्ताव में अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाए जाने की बात स्वीकार की गई। इस प्रस्ताव के पास होते ही अमेरिका में 15 घंटे काम के बजाय सिर्फ 8 घंटे काम करने की इजाज़त दे दी गई। आइए हम लोग एक अगले महत्वपूर्ण दिवस के बारे में चर्चा करते हैं, जो है प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, जो कि हर वर्ष 3 मई को मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम जो रही है वो है shaping a future of rights, freedom of expression as a driver for all other human rights. आइए इसके महत्व को समझते हैं। पत्रकारिता को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ माना जाता है। ये एक जोखिम भरा काम है। प्रेस की आज़ादी के सिद्धांतों के उद्देश्य के साथ हर साल 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। इसके इतिहास पे अगर हम लोग नज़र डालते हैं तो साल उन्नीस सौ इक्यानवे में अफ्रीका के पत्रकारों ने प्रेस की आज़ादी के लिए पहली बार मुहिम छेड़ी थी।
तीन मई को प्रेस की आज़ादी के सिद्धांतों को लेकर एक बयान जारी किया गया था। इसे डिक्लेरेशन ऑफ विंडहोक के नाम से जाना जाता है। इसके ठीक दो साल बाद उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने पहली बार विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की। हर साल तीन मई को यूनेस्को की ओर से Guillermo Cano world press freedom prize दिया जाता है। ये पुरस्कार उस व्यक्ति अथवा संस्थान को दिया जाता है जिसने प्रेस की स्वतंत्रता के लिए उल्लेखनीय कार्य किया हो। आइए हम लोग अगले दिवस के बारे में देखते हैं, जो है विश्व रेड क्रॉस दिवस, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, जो कि हर वर्ष 8 मई को मनाया जाता है। इस वर्ष की, इस दिवस की थीम है everything we do comes hashtag from the heart. आइए इस दिवस के महत्व और उद्देश्य को समझने की कोशिश करते हैं। ये हर साल जीवन रचना घटनाओं में बड़ी भूमिका निभाने के साथ साथ दुनिया भर में कमज़ोर सामाजिक लोगों की सहायता करने के लिए मनाया जाता है। यह हेनरी डुनांट के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जिन्होंने अठारह में जिनेवा, स्विट्जरलैंड में रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति की स्थापना की थी। तो यहाँ से हमारा एक और महत्वपूर्ण प्रश्न आता है कि विश्व रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पे है? तो वो है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। इसका उद्देश्य युद्ध भोजन की कमी, महामारी रोगों या प्राकृतिक आपदाओं के कारण संकट और वीरानी में मानव को राहत प्रदान करना था। आइए इस दिवस के इतिहास में नज़र डालते हैं। अठारह सौ उनसठ में एक स्विस व्यवसायी हेनरी डुनांट ने इटली में सोलफेरिनो की लड़ाई के परिणाम देखे, जहां उन्होंने हजारों घायल सैनिकों को चिकित्सा देखभाल के बिना छोड़ दिया गया था। डुनांट ने घायल सैनिकों को सहायता प्रदान करने के लिए स्थानीय स्वयंसेवकों को संगठित किया। उन्होंने अ मेमोरी ऑफ सोलफेरिनो नामक एक पुस्तक प्रकाशित की, जिसमें युद्ध की भयावहता का वर्णन किया गया था और स्वयंसेवी राहत समितियों की स्थापना का आह्वान किया गया था। अठारह में डुनेंट ने चार अन्य प्रमुख नागरिकों के साथ जिनेवा, स्विट्जरलैंड में International Committee of the Red Cross की स्थापना की थी। अठारह में पहले जिनेवा कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किए गए, जिसने सशस्त्र संघर्ष के दौरान घायल सैनिकों और चिकित्सा कर्मियों की सुरक्षा के लिए कानूनी ढांचा स्थापित किया था। ये जिनेवा कन्वेंशन वही कन्वेंशन है, जब भी दो देशों के बीच युद्ध होता है तो उस देश के जवानों को सुरक्षा प्रदान करता है, जब कोई दूसरा देश पहले देश के जवानों को अपने यहाँ पे कब्जे में ले लेता है। तो उन, उस जवान की सारी सुरक्षा इस जिनेवा कन्वेंशन के माध्यम से चलती है। आइए हम लोग एक नए प्रमुख दिवस में चलते हैं, जो कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस है, नेशनल टेक्नोलॉजी डे, जो कि हर वर्ष 11 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम है school to startups, igniting young minds to innovate. आइए इसके महत्व और उद्देश्य को समझते हैं। यह दिन भारत के सफल परमाणु परीक्षणों की याद दिलाता है, जो 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को राजस्थान के पोखरान में किया गया था। 1999 के बाद से हर साल टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड तकनीकी इनोवेशंस का सम्मान करके इस दिस, इस दिन का जश्न मनाता है। आइए इसके और इतिहास को समझने की कोशिश करते हैं। भारतीय वैज्ञानिकों के योगदान को मान्यता देने के लिए पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इस दिन को नेशनल टेक्नोलॉजी डे कहा। 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को भारत ने राजस्थान के पोखरान में एक आर्मी टेस्ट रेंज में शक्ति प्रथम मिसाइल को सफलतापूर्वक फायर किया था। इसके बाद दो और न्यूक्लियर टेस्ट किए गए, जो भारत को न्यूक्लियर पावर नेशंस की एलिट क्लब में लेकर आया। इसके अलावा भारत ने इस दिन बेंगलुरु से अपने पहले स्वदेशी विमान हंसा तीन का परीक्षण किया। आइए हम लोग अगला दिवस समझते हैं, जो कि अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, इंटरनेशनल नर्सेस डे, जो कि हर वर्ष 12 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम है our nurses our future. आइए इस दिवस के उद्देश्य और महत्व को समझने की कोशिश करते हैं। यह दिन पूरी दुनिया में अस्पतालों और प्राइवेट चैम्बर्स में काम करने वाली नर्सों के योगदान का सम्मान करने के लिए एक खास दिन है। हर साल इसे 12 मई को फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती पर मनाया जाता है। इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज की तरफ से इस खास दिन को चुना गया था और 1974 से आधिकारिक रूप से इसे मनाया जा रहा है। आइए इस दिवस के इतिहास पर नज़र डालते हैं। 1965 से इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्स इस दिन को मनाती आ रही है। इसके बाद जनवरी 1974 में 12 मई को ऑफिशियल तरीके से अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस की घोषणा कर दी गई, क्योंकि इसी दिन पर फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्म हुआ था, जिन्हें आधुनिक नर्सिंग की संस्थापक माना जाता है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल एक ब्रिटिश नर्स और समाज सुधारक थी, जिन्होंने हेल्थ के क्षेत्र में सुधार के लिए अपनी ज़िंदगी समर्पित कर दी थी।
आइए अगला दिवस समझते हैं, जो कि राष्ट्रीय आतंकवाद निरोधी दिवस है, नेशनल एंटी टेररिज्म डे, जो कि हर वर्ष 21 मई को मनाया जाता है। आइए इस दिवस के उद्देश्य और महत्व को समझते हैं। आतंकवाद विरोधी दिवस को मनाने के पीछे का उद्देश्य युवाओं को आतंकवाद और हिंसा से दूर करना है। इस दिवस को राष्ट्रीय सद्भाव को बढ़ावा देने, आतंकवाद को कम करने और सभी जातियों, पंथों आदि के लोगों के बीच एकता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से मनाया जाता है। आइए इस दिवस के इतिहास में नज़र डालते हैं। भारत में हर साल 21 मई को पूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को तमिलनाडु के श्री पेरुबुंदूर में कांग्रेस पार्टी के लिए प्रचार करते समय लिट्टे के आतंकवादियों द्वारा उनकी हत्या कर दी गई थी। राजीव गांधी भारत के सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बने थे। उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ उन्यासी तक प्रधानमंत्री के रूप में देश की सेवा की थी। आइए हम लोग अगले दिवस को समझते हैं, जो कि है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, international day for biological diversity, जो कि हर वर्ष 22 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष इस दिवस की थीम है from agreement to action, build back biodiversity. आइए इस दिवस के उद्देश्य और महत्व को समझते हैं। इस दिवस को मनाने का मुख्य कारण जैव विविधता के मुद्दों के बारे में समाज में जागरूकता पैदा करना है। संयुक्त राष्ट्र ने 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस घोषित किया है। जैव विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी दूसरी समिति की बैठक में नामित किया गया था। आइए इस दिवस के इतिहास में नज़र डालते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता की शुरुआत पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, जिसे आमतौर पर पृथ्वी शिखर सम्मेलन और अर्थ समिट के रूप में जाना जाता है, जो उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो, ब्राज़ील में हुआ था। इस ऐतिहासिक सम्मेलन के दौरान वैश्विक नेताओं ने जैव विविधता की विश्वव्यापी गिरावट से निपटने की आवश्यकता को स्वीकार किया। 22 मई उन्नीस सौ बानवे को जैविक विविधता पर कन्वेंशन सीबीडी पर हस्ताक्षर किए और अपनाया, जिससे इस दिन के वार्षिक पालन के लिए मंच तैयार हुआ।
हमारा अगला प्रमुख दिवस है राष्ट्रमंडल दिवस, कॉमनवेल्थ डे, जो कि भारत में हर वर्ष 24 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष की जो थीम है forging a sustainable and peaceful common future. आइए इस दिवस के महत्व और उद्देश्य पर नज़र डालते हैं। राष्ट्रमंडल दिवस, जिसे एम्पायर डे के रूप में भी जाना जाता है, का उद्देश्य 2.5 बिलियन राष्ट्रमंडल नागरिकों को एकजुट करना है। उनके साझा मूल्यों और सिद्धांतों का उत्सव और स्थिरता और शांति पर केंद्रित एक सामान्य भविष्य का पीछा करना है। राष्ट्रमंडल दिवस स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा, नौकरी के अवसरों और खेल के साथ साथ एक दूसरे के पर्यावरण की रक्षा करने में एक दूसरे की मदद करने के उद्देश्यों पर भी ध्यान केंद्रित करता है। आइए इस दिवस के इतिहास पर एक नज़र डालते हैं। इस स्मारक दिवस का पहला उत्सव 24 मई 1902 को महारानी विक्टोरिया की जयंती के साथ मनाया गया था। उन्नीस सौ अट्ठावन में तत्कालीन यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री हैरोल्ड मैकमिलन ने चौवन सदस्य राष्ट्रों के बीच संबंधों की विकसित प्रकृति को गले लगाते हुए घोषणा की कि साम्राज्य दिवस का नाम बदलकर राष्ट्रमंडल दिवस रखा जाएगा। राष्ट्रमंडल दिवस हर साल 13 मार्च को दुनिया भर में मनाया जाता है। दूसरी ओर भारत कुछ अन्य देशों के साथ 24 मई को इसका पालन करता है। आइए हम लोग अगले प्रमुख दिवस की ओर बढ़ते हैं, जो कि है विश्व तंबाकू निषेध दिवस, वर्ल्ड नो टोबैको डे, जो कि हर वर्ष 31 मई को मनाया जाता है। और इस वर्ष की जो थीम रहेगी वो है we need food not tobacco. आइए इस दिवस के उद्देश्य और महत्व को समझते हैं। विश्व तंबाकू निषेध दिवस के माध्यम से तंबाकू से होने वाले बुरे प्रभाव के बारे में बताने के लिए अभियान, कार्यक्रम, कैंप और अन्य गतिविधियां की जाती हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार विश्व तंबाकू निषेध दिवस को मनाया था। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में डब्ल्यू एच ए चार शून्य दशमलव एक नौ पारित किया गया। विश्व तंबाकू निषेध को मनाने में हर साल डब्ल्यू एच ओ का भी समर्थन मिलता है। तो इस तरीके से आज हम लोग ने मई 2023 के महत्वपूर्ण दिवसों के बारे में जाना, उनकी थीम क्या है, उनके महत्व और उद्देश्य क्या रहते हैं तथा उनका इतिहास क्या है, इन सभी के बारे में हम लोगों ने एक संपूर्ण जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करी। आशा है आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी और आपके आगामी जितने भी परीक्षाएं हैं उन सभी में ये आपको सहयोग देंगी। इसी आशा के साथ ही धन्यवाद।
हम लोग अगले एक और अच्छे एक जानकारी महत्वपूर्ण टॉपिक पे हम लोग फिर से एक डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। All the best.